कि देखिए भारतितन से मितागी फुष्विक अच्छा में हमें आपको अपराधिक मानोबद हत्या पर दोज्ज़ कर ला था अपराधिक मानोबद कब कोई हत्या अपराधिक मानोबद हो जाएगा और हत्या अपराधिक मानोबद है इन दोनों चीजों में जो मूल भूत अंतर है इसकी चर्चा हम कर रहे हैं जैसा कि कि अपराधिक मानोबद के लिए जो पांच अर्वत्या पराधिक मानोबद हो जी इसको अपने पिछले चश्चा में आपको बताया था इसकी प्राधिक मानो बद होगी बहला था कि आपराधिक मानोबद है कब हत्या नहीं है मतलब कब कोई हत्या आपराधिक मानोबद होती है आपराधिक मानोबद और हत्या में जैसा कि मुख रूप से जो अंतर है आपराधिक मानोबद में ब्यक्ति का हत्या करने का जो इरादा है वह है उस उन परिस्टियों में मुख रूप से इंटेंशन वेपन और नालेज आस्यान और उपकरन अपराधिक मानोबद हत्या में अंतर को पस्पस्ट करता है जैसा कि आपको अंपराधिक मानोबद अर्थात हत्या कब अपराधिक मानोबद है जब वह अपराधिक उस समय गंभीर और अचानप प्रकोपन किनाते आत्मस्टियों की सक्थ से पंचित हो गया हूं ऐसे कंडिशन तो अपराधिक मानोबद क्या हो जाएगा हत्या हो जाएगा दूसरा अपराधिक मानोबद कब हत्या नहीं है अर्थात ऐसे कह सकते हैं कि सभी हत्याएं अपराधिक मानोबद होती हैं परन्तु सभी अपराधिक मानोबद हत्या नहीं होती है ज्यान दिजिए प्रस्णापका ऐसे भी बन सकता है कि प्रते हत्या अपराधिक मानोबद है लेकिन प्रते का अपराधिक मानोबद हत्या नहीं है पहला दिश्टांग पहला इसका अपवाद है अपराधिक मानोबद क्या है अपराधिक मानोबद स्तात्पना जो कोई व्यक्ति किसी व्यक्तिकी मृत्यू कारित करने के आसे से आयसे सारी इच्छत कारित करने के आसे से जिससे मृत्गारित होना संभव है कोई गार करका वृत्ध करता है वाफी सिल्ताक का दोस्य होता है अब यहां पर-जो पहला दिश्टान का है और जू हत्या के लिए हैं हत्या का जो हत्या का जो दिश्टान भताया गया है कि आप वहाधिक दसावं को छोड़ कर is it प्रतेक अप्राधिक मानुबद हत्या है यदि वहकार जिसके द्वारा मृत्युकारित की गई हो मृत्युकारित करने के आशाय से किया गया इंटेंशान इंटेंशान मस्ट भी मड़र अंकल्पेबुल होमुसाइड अप्राधिक मानुबद और हत्या में आसे महत्पूड होता है इंटेंशन महत्पूड है यहां पर आप देखते हैं कि जो पहला दिश्टांत है यह करता है कि यह दिवहकार जिससे मृत्युकारित की गई हो मृत्युकारित करने के आशाय से किया गया हो जैसे इसमें आपको मिलेगा कि यह को मार डालने के आशाय से कर उसको गोली चलाता है पढ़ाम जरू वह मर जाता है और यह को मार डालने के आशाय से भी गोली चलता है उस गोली चलने के पढ़ाम जरू गोली चलने के पढ़ाम जरू भी मर जाता है तो एह भेत्ञा का दोसी होगा आप राजिक मानुब्वगत का दोसी नहीं होगा क्यों कि उसको इस बात का पता है इसका आशा एक ठिक्स है जोनी लगने से विद्टि के मृत्यू हो सकती है जोनी लगने से मृत्य होना संभव हो जाएगी गोली लगी तो निसी देम्रित्यू होगी और यह सामान पर यह अपना आए गोली लगने से किसी देम्रित्यू हो सकती है तो वह है आप राधी मानवबद नहों कर हत्या होगा दूसरा दिश्टांट देखते हैं हत्या का कि यह दिवाकार एक एससे सारी छत कारी करने के असेस किया गया हो जो किया गया हो जिसे अपराधी जानता है कि वह उस कार से मृत्यू कारित होना संभव है जिसको वह अपहान कारित कर रहा है तो वह हत्या होगा हत्या कब होगा कोई कार तब हत्या होगा जब वह कार करने वाला व्यक्ति किसी ब्력ति की सारजीफ्चत कारिट करने का अस्त्य सारजीफ्चत करते समय भशह इस बाता जानता है कि इसने मिद्वकानित होना संभव है मृत्यू हो सकती है तो वह है अगर ऐसा कार करके मुठिका आइज करता है जिससे संभव है अज संभादता है मृत्यूकारिश हो जाएगी तो वह है आप राधिक मानौ बद के लिए दोसी नहीं होगा बल्के हत्या के लिए दोसी होगा ध्यान दिजिए आप राधी मानोपाद के लिए दोस्ति नहीं होगा अस्तिया के लिए कब जब हुआ व्यक्ति कि ऐसी सारवी छट क्याइद कर रहा है जिससे मृत्त कारित होना संभव है अब आप ऐसे ध्यान दिजिए कि फाइट हो ना करा लागा लड़ा हो रहा लडाई करने में कोई ती लोहे के लाट से या ब्लांड इंजरे अब देखिए सारवी लुत आई ब्लांट दिंजरी से मोटे घाव से किसी ब्यक्ति के शरीव के मर्व पाड़ पर जैसे शरीव के पेट में या सर पर ऐसा प्रहार करता है जिससे अधिक होने कि समावना प्रबलह ऊधैं कि यह उसका आसए को मिलित काहिस करने कि नहीं होता तो पाहर मार संकता सब्सक्राइब लेकिन सर्फ पर अगर पहार किया जाए तो किसी भी विव्यक्ति की समभावना अधिक होगी यहां पर क्या है उसका आसर है करना इंजरी कारिद करना इंजरी कारिद करने से ताथ पर है कि वहां पर अब हम आप बताते हैं जैसे जान दीजिए इसका दिश्टांत है कर मतब ए यह जानता है कि भी एक रोग से ग्रस्त है ए नामन जख्ती जानता है कि भी जो है रोग से ग्रस्त है और एक प्रहार एक प्रहार उसकी मृत्युकारिद करने कर देता है एक प्रहार से उसकी मृत्युकार देता है यह जानता है कि भी किसी रोग से ग्रस्त है उसको एक गुसा मारता है उसकी मृत्यु को जाती है सारी छट चाहिप करने के आसे सब्सेगा आगात करता है उसको सरीर के इंजिरी काहीच करने के आवसे भूल बस नहीं Intentionally, Intention से इसको आखात करता है या उस प्रहार के पढारान सरुप B उस प्रहार के पढारान सरुप मर जाता है यह यहां हत्या के दोस्य होगा क्यों है हत्या के दोस्य होगा इसलिए कि वह जानता है कि जिस ब्यक्ति को हम इंजरी कारिद कर रहे हैं इतनी इंजरी से वह मर दखता है प्रभल प्रबल है तो क्या करेगा हुगा अगर उस जान होज कर कर के उस ब्यक्ति को इंजरी कारीकश्यक वजाते हैं तो अथिया का zł दोस्य होगा अप्रादी मानों बद नहीं हत्या का दोस्य क्यों आसे उसका है इंडेंजर उसका पहले से प्रिप्लान है पहले सी योजनाबत तरीके पहले जो जानता है इसकार से लेकिन किसी सामान स्वस्थ व्यक्ति का किसी सवस्थ व्यक्ति को एक अच्छे सरीन वाले व्यक्ति को प्रहार किया जाए जिससे उसी मृत्तु नहीं होगी जो प्राकित के मामूली अनुक्रम में प्रयाप्त नहीं होता है परन्तु यदि यह जानते हुए कि भी किसी रोग से ग्रस्त है उस पर प्रहार करता है और जिससे कोई अच्छा स्वस्थ प्रकित का व्यक्ति मामूली अनुक्रम में नहीं मरता तो य करने काशच करता है हत्या का दोसी नहीं होता घ्यान दीजिए इस डिश्टान करता है कि ए नामज व्यक्ति जानता है जिसी रोग से ग्रस्ता है और उसको सारीलिक शती एक हुसा मार करके करता है इस आणसर से इगर यह मारें दो मर जाएगा लेकिन पूइ दूसरा व्यक्ति वह इस बात को नहीं जानता है कि इन आमस व्यक्ति कमजोर है या रोग से गरस्ट है अगर वह उसको इंज़री मारता है वह उसको चोट करता है जैसी नामच जानती चांथ है कि विमार है घमजोर है और यह जान उसके करता है सुछत के परणाम जरूपे मर जाता है तो हस्याह कदोजियों का सिन्दों में आएगा और स्थी नामा केफ़ी नहीं जानता है किया है रोख से ग्रस्त है एक गुशा उसको मारता है जो प्रखित के मामूली अनुक्रम में सामान अनुक्रम में किसी किम्रित होने करें प्रयाथ नहीं है है अगर इस प्रहार से जीए प्रहार से भी मता है तो यहां अपनाजित मानों पाज के लिए और दोस्टी होगा हस्तिया के लिए है कि इस लिए कि जानता है कि इस इस इंजरी से भी किम्रित्यों हो जाएगी है और C नहीं जानता है कि इस दिल्गोंित्रों की होगी यहाँ पर आशwelt असे वेक्ट इस से हैं आश्ट αυτ़ राध़िक माणो आश्यक अपराधिक मानो बद का दोसिश होगा और जी शपन हर्क़र A हत्या का दोसिश होगा कissements मारने में और हिए अपराधिक माना भल्ध के लिए राध़िक लिए त्या अपराधिक माना भल्ध में इंडेंशन थी तुख नार गरी कैसा त्याय कक्यु देखता की कि जिससे कार्विट किया गया हो प्रकित्य मामूरी अनुकरम मित्त करने के परेयाप्त तो है कात्य होगा जैसे को यह भी व्यक्टि गने को है और अप्धिक यह आसा किया जाता है अजरी समाहूंद है कि है कि ञींडित हसी कि हो जाएगी तो हत्या का डोसि होगा जैसे गे जैसे ए को तैल यह अलापव या नाती से आहात खोचाने के लिए 20 आसे प्रहार करता है जो प्रकित के मामूरी कुरम में किसी मनुसरlais की व्रित व्रॉट करने कर रिए पर्याप्त करता है एक व्रॉट कर द skipping कर देता है यहाँ पर भी हत्या का क्ज्टी होगा क्योंको उसका आसर एक कर दिक करने करता मडर का तीसरा दिश्टान कहता है हत्या के तीसरा दिश्टान कहता है कोई ब्यक्ति किसी ब्यक्ति को सारीलिक छती कारिद करता है और सारीलिक छती इस आसे से करता है कि प्रकित के सामान अनुकुरम में अपेक्षा किया जाएगा को जाएंगे तो हद्या का दोस्तिय हों अभा तलवार के या से qapar हमला किया जाए तो म्रॉत्य होनाता है अगर तलवार घ्जावाव से किसी प्रहार गिया जाएगा तो वह इंजरी से मर सकता है और जो व्यक्ति सारी इक्षटी कारित करता है लेकिन इसासर से करता है कि रुट्य हो जाएगी कि अर्था यह कि यह जानता है यह जान मुश्कर्थी जो उपर तवार से वार करता है और पंदे सामाज बेअ आपके तरवास तक है कि यह सार्थ इंजरी काई किया जाएगा तो अर्थिया का दोष्य हो अपुट्य barrel का नहीं अप्राधि मानवद्न है कि यह लेकिन तीन सो में निखा है कि प्रखित के मामूली अंकरम में इसी जारी इच्छत कहिए जाएगा उस इंजरी से किसी भी व्यक्तिमित्य हो सकती है अगर तलवार किसी को भूक रहे हैं तो मरने की संभावना प्रबल है वहां हत्या होगा प्रधिमानोबद नहीं होगा चौता दिस्टान्त इसका है इसका चौता दिस्टान्त है यदि कार करने वाला ब्यक्ति यह जानता हो कि वह कार इतना खतरनाक है कि पूरी अधि संभावता है कि वह मृत्यू कारित कर देगा एसी सारी छट कारित करता है कि जिससे मृत्य होना संभव है वह मृत्यू कारित करके छट कारित करने का जोखिम उठाने के लिए किसी पूर हेट्यू के बिना करता है तब भी हत्या का दोस्री होगा इसका सपस्टी करन क्या होगा इसका सपस्टी करन देखिए एक किसी प्रतिवेद के बिना किसी एक सम्मूपर भर हुई पिस्तौल तो गोली चलाता है और यहाट किसी अनिव्यक्त की हत्या हो जाती है तो वह है मिर्ट गाय करता है अब पूर जिंतन के बिना फिर भी वास्तिया के दोस्री होगा वह इस बात को जानता है कि गोली चलेगी तो चलेगा तो मरना तय है बहले उसका आश्या ने रहा हो पूर जिंतन न रहा हो लेकिन उसका आश्या नालेज है कि गोली चलेगी गोली चलाएंगे तो चलाएंगे मृत्यू होना संभव है जिसको लएगा तो हत्या का दोस्री होगा ठीक इस तरह से हत्या अप्रादिमानोबद में अंतर को चारों चीजों को आप अस्पस कर प्राइब्ट अदिकार प्रेक्रा का आधिकार में की आप नहीं फोर होगा प्रादिमानोबद कि दहाँ रस्ताव के में उप्दीर प्रावधान कंतर्गत आता है तो वह अप्राधिक मानौबद हो दोंगा जर्ट्य महीं होगा इसके बाद लोग सेवत को लोग से भगांपने पधीकरतब का निर्वान कर रहा है पधीकरतब में अपने अपने लाइबिल्टी के अंदर अपने साइट के अंदर होते हुए अगर वह कार करता है जिससे में तुकारित हो जाती है तो अपर आधिक मानुबद का दोसी होगा त्यांदीजिए तीशरा है अचानक लाइज हगड़े के आवेश्या कर दिया कोई का आपस में एक साथ रहते हैं एक साथ हैं को ऐसी बात होती है जो अचानक लाइज हगड़े के पढ़्याम होती है उस अचानक लाइज हगड़े के पढ़्याम तुरूप ऐसा करते हैं तो अपराधिक मानुबद के लिए दोसी होंगे हत्या के लिए नहीं होंगे यह चौता दिश्ट के लिए आत्माद्या के लिए या तो 18 वर सुजिन की अधीक उमर आहे जो कि उठाने के लिए जोंट होते हैं सामत के प्रणाप करते हैं तो वहां पर एक व्यूसे महलें विजल पा सवान के समर्ज ने बताया था की दसर्त पासवान हूँ हुआ है प्रिक्षयां बार बार पर बेर पट्रीझ है ऑपनी ब्रदों के भाप्ती दन्जा जिन्जाव पांच घंड में आने के नाते यह हत्या अप्राधिक मानोबद होगा हत्या नहीं होगा तो इस तरह से अब आप कि दियों कर दिए अग्ले दिन आपसे भताया आएका ताम्यवाद